2019 में आने वाले कुछ प्रस्ण है जो आप सब को यह बनाए है यह 2019 में आने वाले प्रस्ण है केमेश्ट्री का जो लगूत्री प्रस्ण है और भूट सोट टाइप में इसका इंसर हम दिये हुए हैं जो आपको आसानी से बोड़ की इग्जा में लिख सकते हैं हमारा कुश्चन नमर फर्श देखिया है परिशारक दाब को प्रभासित करें परिशारक दाब अपसमानी हो जाता है अंसर बाहर से अरोपित म्यूतन दाब जो प्रासरण को रोक दे परिशारण दाब कहलाता है अन्यों के डिसोसियेशन या एसोसियेशन के कारण परिशारक दाब अपसमानी हो जाता है इसमें कुश्चन दिया हुआ है परिशारक दाब अपसमानी हो जाता है तो इसका अंसर आप नीचे देख सकते हैं प्रिसारत दाफ अब समान नहीं हो जाता है अगला क्वेंदू दोस को प्रिभासित करें ठोस हवाओं में फ्रिंकल दोस क्यों उत्पन हो जाता है देखो बच्चो यहाँ पर 2019 में जो क्वेंद दे रहा है इसको एक question में double question करके जोड़ देगा है जिसके कारण हमने हर एक प्रस्ण को दो question में जोड़ा हुआ दिया है जो दो नूमर में आ सकता है और team marks में भी यह आ सकता है हमरा question number two दखें बिंदू दोस को प्रिभासित करें उसके बाद देखें कैया लिखा हुआ है ठोस आवाओं में फ्रेंकल दोस क्यों उत्पन हो जाता है इसका अंसर दिखें बूद उसौ टाइप में बना है ठोस रओं में आयनों के लुप्ध होने या मिस्पलेड होने के कारण उत्वपन दोस को बिंदू दोस कहा जाता है ठोस रहों में फ्रेंकल दोस आइनों के मिस्प्लेड होने के कारण उत्वपन हो जाता है वह हमारा question number 3 संच्छेप में लिखें आपको दो गती का दिया हुआ है इसको आपको संच्छेप में इसका अंसर देना है ब्राउनियन गती बहुत important question है बच्चों इसको ध्यान से आप याद करिएगा लीखने का प्रयास करिएगा दो नमर में आ सकता है एक बहुत important question ब्राउनियन गती को देखें को लाइडी कन बिलियन में लगाकर या द्रिश्चिक गती में गमन करता है उस गती को ब्राउनियन गती कहा जाता है अबिक्रिया का अर्थिकाल वह समय जिसमें किसी अभिक्रिया में प्रतिपाद अपने मूल मात्रा का आधा हो जाता है अभिक्रिया का अर्थिकाल कहा जाता है वह समय जिसमें किसी अभिक्रिया में प्रतिपाद अपने मूल मात्रा का आधा हो जाता है अभिक्रिया का अर्थिकाल कहा जाता है जो उठाए कोस्चन देखिए बहुत इंपोर्टेट कोस्चन है संक्रमन तत्तों में प्रिवर्तन अक्सीजन अवस्था क्यों होती है संक्रमन तत्तों में प्रिवर्तन सील अक्सीकरन अवस्था उनमें अपूर्ण डी और विटलुक के कारण होती है वियाख्या करें कि समान अवस्थाओं में क्यों H2O तरल अवस्था में होता है जबकि H2S गैसिय अवस्था में होता है इसका अंसर देखें उस सोट टाइप में दिये समान अवस्थाओं में H2O तरल अवस्था में होता है जबकि H2S गैसिय अवस्था में होता है इसका कारण H2O में अंत्राण्य हच बंधन का मुझूद होना है वहीं पेक मेरा क्वेश्चन नमस्ट देखिए क्वेश्चन आप लोग जुरूर नोट कर लिजिए क्योंकि इस क्वेश्चन को आप अंसर कहीं गाइड में आपको मिल जाएगा बहुत असानी से इसका अंसर आपको मिल जाएगा जो भी बच्चे 12 में पढ़ते हैं 12 का यह के एवां ETHLY-alcohol के अंतर के पश्ठ्र करें इसका आंश सतर दखिए ओईल ऑफ विंटर गृण प्रिक्षन के द्वाराbes Espust Organ k विच अंतर किया जा सकता है मिथाइल एलकौहल मिथाइलस About Franz Gaslight की गंथ देता है जबकि एथाइल आलफ कोई गंथ नहीं देता है इसी के कारण इथाइल एल्कोहल के अंतर यह अंतर है समझे बच्चे हैं यहाँ पर दिखे मेरा क्वेश्चन है जो निम लिखी मौनोमर का नाम लिखे हैं नायलोन 6 यह भी आपजेक्टिब में आ सकता है पिसले हमने इसमें लिख दिया है नायलोन 6 के एमीनोहेक्सानुई के सीडिस को बला जाता है अबुनाइस यह व्यू टाइन एवं एस्टाइडीन यह आपको पता होगा और यह हमारा नो नोमर कोश्चन रहा निमन के बारे में बताई इथर का कोथनाइक एलकोहल से काफी कम होता है इसका अंसर हमने बहुत छुड़ा हम दिया हुआ है इसमें दू कोश्चन है देखिए एक दूसर भी है फिनोल अलकोहल से अधिक अम लिये हैं तो हमने फस्ट का दिया हुआ है इथर का कोथनाइक यह अलकोहल से कम होता है चुकि अलकोहल के अनुओ के बीच हाइड्रोजन बंधन उपस्तित है इथर में हाइड्रोजन बंधन नहीं है इसका बी कैंसर फिनोल अलकोहल से अधिक अम लिये है इसका अंसर हम आपको बता रहे हैं देखे इसका इंसर बचो फिनोल फिनोल एक कमजोर अमले है इसका अमलिये गून इसलिए है कि घोल में स्थाई फेनोकसाइड आयन देता है इसको हम आसानी से बना सकते हैं और यह बहुत इजी है आप थोड़ा सध्यान देता हो C6H5O उपर माइनस का चिन रहेगा प्लस S3O प्लस रिलात्मक रिलात्मक आविस पूरे बेंजीन रिंग पर बिखर जाता है यही आविस फेनोकसाइड आयन को स्थाई तो प्रदान करता है इसलिए यह आप